हेलो गाईज मेरा नाम रावल अगरवार और वेलकम बैक टू डिजिटल इसॉल्ड तो गाईज आज हम बात करेंगे यूट्यूब चैनल पे कस्टम चैनल नेम अगर आपको रखना है तो आप वो कैसे सेट कर सकते हैं अब देखें यहाँ पे अपने डैशवोट पे आगया हूँ और लेफ साइट पे हम चलेएंगे सीधा कस्टमाइजेशन पे क्लिक करने के बाद गाईज हम जाएंगे बेसिक इन्फो पे देखेंगे हम और यहाँ पे हम देखेंगे हमारा चैनल का जो डिस्क्रिप्शन है आपके पास कुछ basic requirements fulfill होने चाहिए आपको ये देख सकते हैं आप एक logo होना चाहिए आपके page का आपके पास एक channel art होनी चाहिए यानि cover photo जो किसे कहते हैं और आपके पास minimum 100 subscribers होने चाहिए उसके बाद ही ये option जो है आपको देखेगा उससे पहले आपको ये option नहीं देखेगा और एकदम ही नहीं देखता है 100 subscribers होने के बाद एक दो दिन आप वेट करें उसके बाद आपको ये option देख जाएगा और फिर अपने आप ही यहाँ पे YouTube ने additionally solved यानि की मेरे चैनल का नाम जो है लिख दिया है अब मैं इसको delete कर सकता हूँ यहां से और मिरको अगर कोई और चैनल ने मैट करना है तो फिर मैं वो यहीं से same कर पाऊंगा एक बार मैं आपको दोनो ये चैनल खोल के दिखा देता हूँ मैंने यह link copy कर रहा और फिर मैं इसको यहां पे paste कर देता हूँ और मैं आपको यह वाला link भी खोल के दिखा देता हूँ और देखेएंगे आपकी दोनों एम ही जागे खुलेंगे क्योंकि दोनों ही चैनल के URL मेरे ही है तो इसमें कोई फराख नहीं है बस बात ही हो जाते है अगर आपको किसी को भी शेर करنا है अपना link शेर करना है तो आपको अगर चैनल का नाम आ रहा है ताकि similar ही रहे मेरा एक और चीज़ बता दू guys मैं आप इसको edit करने जाएंगे तो आपको अपने channel का name compulsory रखना पड़ेगा इसके आगे आप कुछ भी add कर सकते हैं जैसे कुछ लोग vlogs vlogging या daily या कुछ भी add कर सकते हैं लेकिन channel का name आप नहीं हटा पेंगी guys और देखेंगा इस branding में वो बात थी जो मैं आपसे कहा रहा था picture होनी चाहिए आपके बस और banner image होनी चाहिए compulsory जब तक ये लगी वही है तभी भी आपके बस option रहेगा आप अपना custom channel URL चेंज कर सकते हैं thank you for watching this video guys मिलते हैं अगली वीडियो में